नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अनुषका राय और आप देख रहे हैं न्यूस हल चल इंडिया पत्रकारों ने मांग की कि विगत दीनों भेरवगर जेल के जेलर के खिलाफ एक बंदी महिला ने शिकायत की थी जिसके आधार पर उन्हें यहां से अटेज किया गया था उसी आधार को लेकर जेलर लडिया ने पत्रकार जगदीश परमार अभयतिरवार और अन्य पत्रकार साथियों के खिलाफ एक शिकायती आवेदन देकर उन पर प्रकरण दर्ज करने की मांग की थी जिससे पत्रकारों में रौश फेल गया था पत्रकारों का कहना है कि जब भी खबर छब जाती है उसके बाद पत्रकारों पर कतीपई अधिकारी ब्लेक मैलिंग का आरोप लगा कर उन्हें दबाने का प्रयास करते हैं इन घटनाओं को लेकर पत्रकारों में खासा आक्रोश था और बेलगातार सोसाइटी फॉर प्रेस क्लब के अध्यक्ष विशाल सीहं हाडा एवं सचीव उदै सीहं चंदेल पर जीला पुलिस अधिक्षक से मिलकर मामले में नीर छीर जाज के आदेश देने की मांग करते आ इसी तरह शास्किय माधवनगर चिकित साले में अपने करतव्यों का निर्वाहन कर रहे पत्रकार राजेश रावत एवं कोरोना काल में सतत मैदान में रहकर सक्रिय भूमी का निभाने वाले पत्रकार जितेंदर सीहं ठाकुर के विरुत्तु दर्ज प्रकरण को भी जीला पुलिस अधिक्षक के संग्यान में लाया गया इस अवसर पर पत्रकार हर्श जायसवाल जितेंदर सीहं सेंगर प्रेस क्लब के कोशा ध्यक्ष प्रदीप मालवियर विश्वास सर्मा संदीप गोस्वामी गगन परिहार सचिन सिनहा जितेंदर सीहं ठाकुर शादाब अंस प्रतिप जो इसे कहते हैं प्राप्त हो ही है उसको लेकर प्रतिनी तर्मंडल मिला था इस तरह के तीन प्रक्रण है उन तीनों प्रक्रणों में हमने एक है कि उसका पूरा वेरिफिकेशन कराया जाएगा और उसके पश्चात अगर कुछ उसमें तत्य पाय जाते हैं तब ह कर वही हो और पूरा विधिवद जाज के अमरूप विधिवद जाज के पश्चात जो भी उसमें तत्य थाएंगे उसके कर वही कर देखिए अभी वर्तमान में हमारे कुछ साथी अपने कर्तव कर्तव के दोरान कुछ उन्होंने खबरे लिखी थी और भहरावगर थाने का मामला था एक हमारे पत्रकार साथी हैं जगदीश परमार अभाई न्यूस के साथी हैं एक हरी भूमी के संपादक हैं उनके खिलाफ जेलर ने प्रकरण उनके ओपर शिकायरती आविदन वहां दिया है थाने पर तो उसको लेके हमने निवदन किया है चूंकि खबरे लिखन प्रशाच्तिक मामला है दूसरा हमारे पत्रकार साथी और है और दो साथी जिनके ओपर अपना एक और प्रकरण माधाउनगर में और नील गंगा में दर्ज हुआ है तो उनको लेकर भी हमने बात किये जितन ठाकोल और राजेश रावत जी तो वह मेंटर पर उन्होंने कहा है कि हम इस पर शीगिर कारवेकर उसको खात्मे क्यों और कर रहे हैं इस मामले को लेकर प्रेस क्लब के हम सभी साथी आज एसपी से मिले देखे अभी कुछ तीजों की घटना करम में हमारे दो पत्रकार साथियों पर 353 का बाधा का पक्रण दर्ज किया गया था जो की पुल कोई मामला नहीं बनता है चुकि पक्राशन को लेकर कोई मामला है तो वह उसको पर पक्रण दज करने की स्थिति बनती नहीं है और आपको खंडन करना चीए अगर आप पक्रण दज करना लग जाएंगे पत्रकार पर तो यह सही हुदी है तो उसको भी उनना कंसिडर किया ह एसपी साब से दो विशे को लेकर हम मिले थे थाना निलंगा में एक हमारे साती है जितेन ठाकूर और मादोनगर थाने में राजे श्रावत जी के खिलाब शास की कारे का बाधा का मुकदमा दर्जुआ था यह मुकदमा वापिस हो इस मांग को लेकर हम मिले हैं दूसरी मां थाना भीरूगण में जेलर लडिया जी ने फिकायत आवेदन दिया है इसमें हमारे सातिक्ट क likes एको प्रीस क्लब ख के संग्यान में लेकर मथने आधार है कोई भी मामला होगा त्रह ह्था करनेम काशन फाल रूनल है इसमें मातला करिस हान्याश कर रधा